आज मेरे किचन में बनने जा रही है चटनी। तो चटनी बनाने के लिए क्या क्या सामग्री चाहिए तो देख लेते हैं। एक टमाटर, दो आंवला, दो हरी मिर्च, चार पीस लिए लहसुन का कली और धनिया पत्ती। इन सबको लेकर के अच्छी तरह से पहले वॉश कर ले। Hello friends, welcome back to my channel mummy ka dhaba. तो फ्रेंड्स, मैं आज बनाने जा रही हूँ ये धनिया पत्ती आंवले की चटनी जो बहुत ही अच्छी बनती है। पसंद है तो लाइक कर दीजिएगा। तो सबसे पहले टमाटर को काट लेते हैं, छोटा छोटा पीस में काटेंगे, फिर उसी तरह से आंवला को भी काट लेंगे। तो हम यहाँ सिलबट्टा पे पीसेंगे, आप इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं इसी तरह से काट करके, और सेम प्रोसेस से बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए हरा धनिया को भी हम यहाँ पर धो लिए हैं और उसे भी छोटा छोटा पीस में काट लेते हैं। इसे पीसने में हमको इजी लगेगा, इसीलिए हम यहाँ पर काट लिए हैं सारा। तो काट लिए सब, अब डाल देते हैं ये धनिया, हरा धनिया। यहाँ चार पीस हम लहसुन का कली लिए हैं, दो हरी मिर्च, बहुत दिखा है ये मिर्च, इसलिए दो ही डाले हैं, एक टमाटर, और यहाँ पर जो आंवला भी हम काट के रखे हैं उसे भी डाल देंगे साथ में। इन सबको डाल करके यहाँ पर पीस लेंगे। अभी हम नमक भी नहीं डाले हैं, कुछ भी नहीं डाले हैं, पहले पीस लेते हैं, उसके बाद इसमें डालेंगे नमक। तो सेम प्रोसेस से आप मिक्सी में डालें और उसे पीस लें, तो बहुत इजी रहेगा पीसना। लेकिन थोड़ा सिलबट्टा का जो टेस्ट होता है ना, बहुत ही अलग होता है, इसलिए हम यहाँ सिलबट्टा का यूज़ कर रहे हैं। मेरे पास सिलबट्टा था तो यूज़ किए हैं, नहीं तो फिर आप मिक्सी में भी इसे पीस सकते हैं। लेकिन ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी। जिस चीज़ के साथ भी यूज़ कीजिएगा, जैसे आलू पराठा हुआ, गोभी पराठा हुआ, बहुत ही टेस्टी, उसका टेन टाइम्स जो है सो टेस्ट बढ़ जाएगा, इतना टेस्टी बनता है। इसे फ्रेंड्स आप ज़रूर यूज़ कीजिएगा घर में, एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो लीजिए बनके तैयार है। अब इसमें डाल देते हैं काला नमक। हम जनरल नमक का यूज़ नहीं किए हैं, सिर्फ काला नमक यहाँ पर डाल देते हैं। यहाँ पर डाल देते हैं हाफ चम्मच सरसों का तेल, बस, और कुछ भी नहीं डालना है, क्योंकि नींबू नहीं डालेंगे क्योंकि आंवला डाले हुए हैं। तो लीजिए बनके तैयार हो गया चटनी। इतना इजी प्रोसेस है। वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Bye bye.